ऊर्जा की संकल्पना विज्ञान के सारे विषयों में से एक महत्वपूर्ण विषय है। हमारे रोजमर्रा के जीवन में ऊर्जा का विचार हम यातायात के लिए ईंधन के रूप में, लाइट में विद्युत के रूप में और अन्न के रूप में ही करते हैं। वास्तव में ये सारी कल्पनाएँ ऊर्जा को वास्तविक रूप में परिभाषित नहीं करती हैं। ये बस हमें इतना बताती हैं कि कोई कार्य करने के लिए ईंधन की आवश्यकता होती है और वह ईंधन हमें जो कुछ भी देता है उसे हम ऊर्जा कहते हैं। एक उठाया हुआ हथौड़ा, स्प्रिंग का लच्छा, टेबल पर रखा हुआ पेपरवेट, उबलता हुआ पानी, ये सारे ऊर्जा के विभिन्न प्रकारों को दर्शाते हैं। उठाया हुआ हथौड़ा कील को दीवार में घुसाता है, स्प्रिंग का लच्छा घड़ी की सुइयों में घूमता है। बड़े वजन से अन्य वजन को हिलाया जा सकता है और उबलते हुए पानी में अंडा भी उबालकर पक सकता है। हम ऊर्जा को किसी वस्तु की कार्य करने की क्षमता के रूप में सोच सकते हैं। सत्य रूप में कार्य कब होता है? जब आसपास वस्तुएँ हिलने लगती हैं। इसे हम योग्य तरीके से कुछ इस प्रकार परिभाषित करते हैं। कार्य किसी वस्तु पर लगाए जाने वाले बल के कारण होता है। जहां पर बल लगाया जाता है वो बिंदु कुछ दूरी तक हिलता है और बल के घटक उस गति की रेखा के साथ होते हैं। कार्य बराबर बल गुणा विस्थापन होता है। अब हम इस डस्टर पर कुछ बल लगाते हैं। इसे लंब रूप में लगाएं। क्या वह हिलता है? वह नहीं हिलेगा। चलिए अब हम इसकी स्थिति को बदलते हैं और उतनी ही मात्रा में बल पुनः लगाते हैं। क्या अब यह हिला? हाँ, अब ये हिला है। हम इसमें और भी बदलाव कर इस डस्टर को आसानी से गतिमान भी कर सकते हैं। जब हम किसी कोण पर बल लगाते हैं तब क्या वो बल आगे बढ़ने के लिए उपयोगी सिद्ध हो सकता है? सब नहीं, बस उसका कुछ हिस्सा प्रभावित होता है। जब बल किसी कोण पर लगाया जाता है तब उसका कुछ भाग क्षैतिज रूप में कार्य करता है और कुछ भाग ऊर्ध्व में कार्य करता है। क्षैतिज रूप में कितना कार्य करेगा वो कोण पर कितना बल लगाया है इस बात पर निर्भर होता है। यदि क्षैतिज और बल के बीच का कोण थीटा है तब कॉस थीटा उस बल का कुछ हिस्सा क्षैतिज रूप में कार्य करेगा और बाकी का बल ऊर्ध्व दिशा में कार्य करेगा। जब डस्टर पर बल लगाया जाता है तब वो उसी पथ पर आगे बढ़ता है। किस परिस्थिति में हमारा बल सबसे प्रभावी रहेगा?
इसके लिए हमें न सिर्फ़ बल की मात्रा के बारे में विचार करना होगा, हमें उसकी दिशा के संबंध में भी विचार करना होगा। यदि हमने माना कि तीनों परिस्थितियों में हमने समान बल का ही उपयोग किया था, तब तीसरी परिस्थिति में दूसरी की अपेक्षा डस्टर आसानी से हिल सकेगा। पहली परिस्थिति या सिनारियो में हम डस्टर को बिल्कुल भी नहीं हिला पाए। अतः बल द्वारा कितना कार्य किया गया है, इसका विश्लेषण करते समय हमें बल के सदिश प्रकृति का ही विचार करना होगा। यदि हमें यह नापना है कि गति प्राप्त करने हेतु कितना कार्य हुआ है तो हमारे लिए यह जानना भी ज़रूरी है कि डस्टर टेबल पर कितनी दूरी तक गया है। यदि हमें डस्टर को एक मीटर के स्थान पर दो मीटर तक दूर धकेलना होगा, तब क्या हमें अधिक कार्य की आवश्यकता होगी? यदि हम डस्टर को स्थिर बल F से थीटा इस कोण में D इस दूरी तक खींचे तो हमारे द्वारा इस डस्टर पर जो कार्य संपन्न हुआ है, वो विस्थापन की दिशा में बल के घटक और विस्थापन की मात्रा का गुणनफल होगा। यही कार्य की परिभाषा है। अब क्या आप मुझे बता सकते हैं कि यदि हमने ये भारी किताब पाँच मिनट तक हाथ में पकड़ रखी तो हमने इस भारी पुस्तक पर कितना कार्य किया होगा? पाँच मिनट के बाद आपके हाथ थक जाएँगे और इसी कारण आप सोचने लग जाओगे कि आपने इस पुस्तक पर काफ़ी मात्रा में कार्य किया है। परंतु हमारी परिभाषा के अनुसार यदि पुस्तक हिली नहीं तो कार्य नहीं हुआ है। आपने जो बल लगाया, वो बल पुस्तक को आधार देने के लिए था, उसे हिलाने के लिए नहीं। फिर भी इस पुस्तक को पकड़कर आपने कुछ कार्य तो अवश्य किया है। पुस्तक को पकड़े रखने के लिए आपकी मांसपेशियों में निरंतर सिकुड़न और ढीला पड़ने की क्रिया तो होती रही, परंतु ये हमारे शरीर के आंतरिक भाग में घटित होने वाली क्रिया है। शरीर आंतरिक पद्धति से कार्य करता है, ना कि पुस्तक पर। चलिए, पुनः एक बार हम अपने हिसाब की ओर आते हैं। यदि वस्तु गतिमान न हो तो उस पर बल द्वारा किसी भी प्रकार का कार्य नहीं किया गया है। तब d का मूल्य शून्य के बराबर होता है। समीकरण के अनुसार शून्य कार्य हुआ है। यदि बल वस्तु के विस्थापन के लंबवत लगाया गया हो तो कितना कार्य हुआ होगा? शून्य, क्योंकि cos नब्बे शून्य होता है। इस प्रकार हम देख सकते हैं कि किसी वस्तु पर लगाया गया साधारण बल या किसी वस्तु पर गुरुत्वाकर्षण के बल के द्वारा किया हुआ कार्य, ये दोनों ही शून्य होते हैं, क्योंकि वे विस्थापन से लंबरूप होते हैं।
कार्य अदिश राशि है और उसकी इकाई बल गुणा उसकी लंबाई है। इसी कारण कार्य की एसआई इकाई न्यूटन मीटर है। इकाइयों का संयोजन इतनी बार होता है कि इसे अपना स्वयं एक नाम जूल प्राप्त हुआ है। सारांश, हमने जाना कि कार्य किसी वस्तु पर लगाए जाने वाले बल के कारण होता है। जहाँ पर बल लगाया जाता है, वह बिंदु कुछ दूरी तक हिलता है और बल के घटक उस गति की रेखा के साथ होते हैं। कार्य बल गुणा विस्थापन के बराबर होता है। कार्य अदिश राशि है, उसकी इकाई जूल है।